आप सब का स्वागत है ऐसे तो मन की बात हर महिने के आखिरी रविवार को होता है लेकिन इस बार एक सब्सा पहले ही हो रहा है आप सब जानते ही हैं अगले हपते मैं अमेरिका में रहूंगा और वहाँ बहुत सारी भागदोर भी रहेगी और इसलिए मैंने सोचा वहाँ जा क्या होगा जनता जनारदन का आशिरवात आपकी प्रेणा मेरी उर्जया भी बढ़ती रहेगी साथियों बहुत से लोग कहते हैं कि प्रधान मंत्री के तोर पर मैंने अच्छा काम किया वह बड़ा काम किया मन की बात के कितने ही स्रोता अपनी चिठियों में बहुत सारी प ये अच्छा किया ये ज्यादा अच्छा किया ये बड़िया किया लेकिन मैं जब भारत के सामान्य मानवी के प्रयास उनकी मेहनत उनकी इच्छासक्ति को देखता हूं तो खूद अपने आप अभिभूत हो जाता हूं बड़े से बड़ा लक्ष हो कठिन से कठिन चुनोती हो भारत के लोगों का सामुहिक बल सामुहिक शक्ति हर चुनोती का हल निकाल देता है अभी हमने दो-तीन दिन पहले देखा कि देश के पस्चिमी छोर पर कितना बड़ा साइकलोन आया तेज चलने वानी हवाएं, तेज बारिश, साइकलोन विपर जोई ने कठ्छ में कितना कुछ तहस नहस कर दिया लेकिन कठ्छ के लोगों ने जिस हिम्मत और तयारी के साथ इतने खत्रनाक साइकलोन का मुकाबला किया वो भी उतना ही अभूतुर्व है दो दिन बाद ही कठ्छ के लोग अपना नया वर्ष यानि असाडी बीच भी मनाने जा रहे हैं ये भी संयोग है कि अशाड़ी बीश कच में वर्षा की सरुवात का प्रतीक मना जाता है मैं इतने साल कच आता जाता रहा हूँ वहां के लोगों के सेवा करने का मुझे सवभागे भी मिला है और इसके लिए कच के लोगों का होसला और उनकी जिजी विशा के बारे में मैं अच्छी तरह जानता हूँ दो दसक पहले के विनासकारी भूकम के बाद जिस कच के बारे में कहां जाता था वो कभी उठ नहीं पाएगा अज बही जिला देश के तेजी से विक्सित होते जिलों में से एक है मुझे विश्वास है साइकलोन विपरजोय ने जो तबाही मचाई है उससे भी कचके लोग बहुत तेजी से उभर जाएंगे साथियों प्राकृतिक आपदाओं पर किसी का जोर नहीं होता लेकिन बीते वर्षों में भारत ने आपदा प्रभंधन की जो ताकत विक्सित की है वो आज एक उधान बन रही है प्राकृतिक आपदाओं से मुकाबला करने का एक बड़ा तरीका है प्रकृतिका सवरक्षन आजकल मौनसून के समय में तो इस दिशा में हमारी जिम्मेदारी और भी बढ़ जाती है इसलिए ही आजदेश कैद रही जैसे अभियानों के जरिये सामोही प्रयास कर रहा है पिछले महिने मन की बात में ही हमने जल सवरक्षन से जूड़े स्टार्ट अप्स की चर्चा की थी इस बार भी मुझे चिठी लिखकर कई ऐसे लोगों के बारे में बताया गया है जो पानी की एक एक मुंद बचाने के लिए जी जान से लगे है ऐसे ही एक साथी है यूपी के बांदा जिले के तुलसराम यादव जी तुलसराम यादव जी लुकतरा ग्राम पंचायत के प्रधान है आप भी जानते हैं कि बांदा और बुंदेल खंड शेतर में पानी को लेकर कितनी कठिनाईया रही है इस चनोती से पार पाने के लिए तुलसराम जी ने गाउं के लोगों को साथ लेकर इलाके में चालिस से ज़्यादा तालाब बनवाए हैं तुलसराम जी ने अपनी मुहिम का आधार बनाया है खेत का पानी खेत में गाउं का पानी गाउं में आज उनकी महनत का ही नतीजा है कि उनके गाउं में भूजल स्तर सुधर रहा है ऐसे ही यूपी के हापूर जिले में लोगों ने मिल करके एक बिलुप्त नदी को पुनर्जी भी किया है यहां काफी समय पहले नीम नाम की एक नदी हुआ करती थी समय के साथ वो लुप्त हो गई लेकिन स्थानिय स्मृतियां और जन कथाओं में उसे हमेशा याद किया जाता रहा आखिर कर लोगों ने अपनी इस प्राकृतिक धरोहर को फिर से सज्यू करने की ठानी लोगों के सामुहिक प्रयास से अमनीम नदी फिर से जिवन्त होने लगी है नदी के उद्गम स्थल को अमृत सरोवर के तौर भी विक्सित किया जा रहा है साथियों ये नदी, नहर, सरोवर ये केवल जलसरोत ही नहीं होते हैं बलकि इन से जीवन के रंग और भावनाय भी जुड़ी होती हैं ऐसा ही एक द्रश्य भी कुछी दिन पहले महराष्ट में देखने को बिला ये इलाका जादातर सुखे की चपेट में रहता है पांच दसक के इंतजार के बाद यहां निलवंडे डेम की कैनाल का काम अब पुरा हो रहा है कुछ दिन पहले टेस्टिंग के दोरान कैनाल में पानी शुड़ा गया था इस दोरान जो तस्वीरें आई वो वाकई भावुक करने वाली थे गाउं के लोग ऐसे जुम रहे थे जैसे होली दिवाली का त्योहार हो साथियों जब प्रबंधन की बात हो रही है तो मैं आज चत्रपती सिवाजी महराज को भी याद करूँगा चत्रपती सिवाजी महराज की वीरता के साथ ही उनकी गवर्नेंस और उनके प्रबंध का उसल से भी बहुत कुछ सिखने को मिलता है विशेशकर जल प्रबंधन और नव सेना को लेकर चत्रपती सिवाजी महराज ने जो कार्य किये वो आज भी भारतिय इतिहास का गवर बढ़ाते हैं उनके बनाए जलदूर्ग इतनी सताब्दियों बाद भी समंदर के बीच में आज भी शान से खड़े हैं इस महने की शुरुवात में ही छत्रपति सिवाजी महाराज के राज्या विशेक के 350 वर्ष पूरे हुए हैं कारिकमों का आयोजन किया गया मुझे आध है कई वर्ष पहले 2014 में मुझे राइगर जाने उस पवित्र भूमी को नमन करने का सवभाग्य मिला था यह हम सब का कर्तव है कि उस आउसर पर हम छत्रपति सिवाजी महाराज के प्रमंद काउशन को जाने उनसे सीखे इससे हमारे भीतर हमारी विरासत पर गर्व का बोध भी जगेगा और बविश के लिए कर्तवियों की प्रेणा भी मिलेगी मेरे प्यारे देश वाच्यों आपने रामायन के उस नन्नी गिलहरी के बारे में जरूर सुनाप होगा जो राम सेतु बनाने में मदद करने के लिए आगे आई थी कहने का मटलब ये कि जब नियत साफ हो प्रयासों में इमानदारी हो तो फिर कोई भी लक्ष कठिन नहीं रहता भारत भी आज इसी नेक नियत से एक बहुत बड़ी चुनावती का मुकाबला कर रहा है ये चुनावती हैं टीबी की जिसे छै रोग भी कहा जाता है भारत ने संकल्प किया है दोहजार पचीस तक टीबी मुक्त भारत बनाने का लक्ष बहुत बड़ा जरूर है एक समय था जब टीबी का पता चलने के बाद परिवार के लोग ही दूर हो जाते थे लेकिन ये आज का समय है जब टीबी के मरीज को परिवार का सदर से बना कर उनकी मदद की जा रही है इस अक्षए रोक को जड़ से समाप्त करने के लिए निक्षए मित्रों ने मोर्चा सभाल लिया है देश में बहुत बड़ी संख्या में विभिन्द सामाजिक समस्ताई निक्षए मित्र बनी है गाउं देहात में पंचायतों में हजारों लोगों ने खुद आगया कर टीबी मरीजों को गोद लिया है कितने ही बच्चे हैं जो टीबी मरीजों की मदद के लिए आगया आए हैं ये जन भागीदारी ही इस अभियान की सबसे बड़ी ताकत है इसी भागीदारी की वज़े से आज देश में दस लाग से ज़्यादा टीबी मरीजों को गोड लिया जा चुका है और ये पुन्य का काम किया है करीब करीब 85,000 निक्षए मित्रों ने मज़े खुशी है कि देश के कई सरपंचों ने ग्राम प्रधानों ने भी ये बिड़ा उठा लिया है कि वो अपने गाउं में टीबी को समाप्त करके ही रहेंगे नईनितार के एक गाउं के निक्षए मित्रों स्रिमान दिकर्सी मेवाडी जी ने टीबी के छे मरीजों को गोड लिया है ऐसे ही किन्नोर की एक ग्राम पंचाइक के प्रधान निक्षय मित्र श्रिमान ज्ञानसी जी भी अपने ब्लॉक में टीबी मरीजों को हर जरूरी सहायता उप्लब्त कराने में जुटे हैं भारत को टीबी मुक्त बनाने की मुहिम में हमारे बच्चे और युवा साधी भी पीछे नहीं है हिमाचल प्रदेश के उना की साथ साल की बेटी नलीनी सिंह का कमाल देखिए बिटिया नलीनी अपनी पॉकेट मनी से टीबी मरीजों की मदद कर रही है आप जानते हैं कि बच्चों को गुल्लक से कितना प्यार होता है लेकिन MP के कटनी जिले की 13 साल की मिराक्षी और पच्चिम मंगाल के डायमन्ड हारबर के 11 साल के बश्वर मुखर जी दोनों ही कुछ अलग ही बच्चे हैं इन दोनों बच्चों ने अपने गुल्लक के पैसे भी टीबी मुक्त भारत के अभियान में लगा दिये हैं ये सभी उधारण भावगता से भरे होने के साथ ही बहौत प्रेरग भी हैं कम उम्र में बड़ी सोच रखने वाले इन सभी बच्चों की मैं रदय से प्रसंसा करता हूँ मेरे प्यारे देश वासियों हम भारत मासियों का स्वभाव होता है कि हम हमेशा नए विचारों के स्वागत के लिए तयार रहते हैं हम अपनी चीजों से प्रेम करते हैं और नई चीजों को आत्मसाद भी करते हैं। इसी का एक उधान है जपान की तकनीक मियावाकी। अगर किसी जगह की मिटी उबजाव नहीं रही हो तो मियावाकी तकनीक उस छेत्र को फिर से हरा भरा करने का बहुत अच्छा तरीका होती है। मियावा की जंगल तेजी से फैलते हैं और दो तीन दसक में जैव विविद्रता का केंद्र बन जाते हैं। अब इसका प्रसार भहुत तेजी से भारत के भी अलग-अलग हिस्सों में हो रहा है। हमारे हाँ केरला के एक टीचर स्रिमार राफी रामनाज जी ने इस तक्निक से एक इलाके की तस्वीरी बदल दी। दरसल रामनाज जी अपने स्टूडेंट्स को प्रकृती और परियावरण के बारे में घहराई से समझाना चाहते थे। इसके लिए उनोंने एक हर्बल गार्डन ही बना डाला। उनका एक गार्डन अब एक बायो डारोसिटी जोन बन चुका है। उनकी इस काम्याबी ने उन्हें और भी प्रेना दी। इसके बाद राफी जी ने मियावा की तक्निक से एक मिनी फॉरेस्ट यानि छोटा जंगल और इसे नाम दिया विद्यावनम। अब इतना खुबश्रत नाम तो एक सिक्षक ही रख सकता है। विद्यावनम। रामनाजी के इस विद्यावनम में छोटी सी जगह में 115 वेराइटी के 450 से अधीक पैड लगाए गए है। उनके स्टूडन्स भी इनके रखरखाव में उ इस खुबसुरत जगह को देखने के लिए आसपास के स्कूली बच्चे, आमनागरीक, काफी भीडू मरती हैं। मियावाकी जंगलों को किसी भी जगह यहां तक की शहरों में भी आसानी से उगाया जा सकता है। कुछ समय पहले ही मैंने गुजरात में केवडिया, एकता लोगों की याद में मियावा की पद्धती से स्मृतिवन बनाया गया है। कच्च जैसी जगह पर इसका सफन होना यह बताता है कि मुश्किल से मुश्किल प्राकृतिक परिवेश में भी यह तकनिक कितनी प्रभावी है। इसी तरह अंबाजी और पावागड में भी मियावा की उद्ध्यान तयार किया जा रहा है। पिछले चार साल में मुंबई और उसके असपास के इलाकों में ऐसे 60 से ज़्यादा जंगलों पर काम किया गया है। अब तो यह टेकनिक पूरी दुनिया में पसंद की जा रही है। सिंगापूर, पैरिस, आस्ट्रेलिया, जैसे कितने ही देशों में इसका बड़े पैमाने पर उप्योग हो रहा है। मैं देश वास्यों से खासकर शहरों में रहने वाले लोगों से आगर करूंगा कि वे मियावा की पद्दल्ती के बारे में जरूर जानने का प्रयास करें। इसके जरिये आप अपनी धर्ती और प्रक्तिती को हरा, भरा और स्वच्छ बनाने में अमुल्ले योगदान दे सकते हैं। मेरे प्यारे देश वास्यों आजकल हमारे देश में जम्मु कश्मीर की खूब चर्चा होती है। कभी बढ़ते परियतन के कारण तो कभी G20 के शांदार आयोजनों के कारण। कुछ सम रहे हैं। अब जम्मु कश्मीर के बारा मुला जिले के लोगों ने एक कमाल कर दिखाया है। बारा मुला में खेती वारी तो काफी समय से होती है। लेकिन यहां दूद की कमी रहती थी। बारा मुला के लोगों ने इस चुनाउती को एक आउसर के रुप में लिया। यहा एक बहन है इश्रत नभी इश्रत एक ग्रेजुएट है और इन्हों ने मीर सिस्टर्स डेरी फार्म शुरू किया है उनके डेरी फार्म से हर दिन करीब एक सो पचास लिटर दूद की बिक्री हो रही है ऐसे ही सोपोर के एक साती है वसीम अनायत वसीम के पास दो दरजन से ज़्यादा पशु है और वो हर दिन 200 लिटर से ज़्यादा दूद बेचते हैं एक और यवा आबिध हुसेल भी डेरी का काम कर रहे हैं इनका काम भी पूब आगे बढ़ रहा है ऐसे लोगों की मेहनत की वज़े से ही आज बारा मुला में हर रोज साड़े पांच लाख लीटर दुद उत्पादन हो रहा है पूरा बारा मुला एक नई स्वेत क्रांती की पहचान बन रहा है पिछले धाई तीन वर्सों में यहां 500 से ज्यादा डेरी उन्विश्ट लगी है बारा मुला की डेरी इंड़स्ट्री इस बात की गवां है कि हमारे देश का हर हिस्सा कितनी संभावनाओं से भरा हुआ है किसी छेत्र के लोगों की सामुई की इच्छा शकती कोई भी लक्ष प्राप्त करके दिखा सकती है मेरे प्यारे देश विमेंस जूनियर एशिया कब जीत कर तिरंगे की शान बढ़ाई है इसी महिने हमारी मेंस होकी टीम ने भी जूनियर एशिया कब जीता है इसके साथ ही हम इस टूर्णामेंट के इतिहास में सबसे अधीक जीत दर्जे करना वाले टीम भी बन गए हैं जूनियर सूटिंग वर्लकप उसमें भी हमारी जूनियर टीम ने भी कबाल कर दिया भारतिय टीम ने इस टूर्णामेंट में पहला स्थान हासिल किया है इस टूर्णामेंट में कुल जितने गोल्ड मिडल्स थे उसमें से 20 परसंट अखेले भारत देखाते में हैं इसी जून में Asian under 20 athletic championship भी हुई इसमें भारत पदक तारिका में 45 देशों में top 3 में रहा साथियों पहले एक समय होता था जब हमें अंतराष्ट्री आयोजनों के बारे में पता तो चलता था लेकिन उसमें अक्सर भारत का कहीं कोई नाम नहीं होता था जैकर आज मैं केवल पिछले कुछ सफ़ता के सफ़ताओं का जिक्र कर रहा हूँ तो भी लिस्ट इतनी लंबी हो जाती है यही हमारे युवाओं की असली ताकत है ऐसे कितने ही खेल और प्रतियोगिता हैं जहां आज भारत पहली बार अपनी मौजूद्गी दर्ज करवा रहा है दैसे की लौंज जंप में स्री शंकर मुरली ने पैरिस डाइमन लीग जैस प्रतिश्टित आयोजन में देश को ब्रॉंद दिलाया है यह इस प्रतियोगिता में भारत का पहला मेडल है ऐसे ही एक सभलता हमारी अंडर सेवेंटी वुमेन रेस्लिंग टीम ने करगिस्थान में भी दर्ज की है बैदेश के इन सभी अटलेट्स उनके पैरेंस और कोच सब को उनके प्रयासों के लिए बहुत बदाई देता हूं साथियों इंटरनेशनल आयोजनों में देश की सभलता के पीछे राष्टियस तर पर हमारे खिलाडियों की कड़ी मेहनत होती है आदेश के अलग लग राज्यों में एक नए उत्सा के साथ खेलों के आयोजन होते हैं इन से खिलाडियों को खेलने जीतने और हार से सिखने का मौका मिलता है जैसे अभी उत्तर प्रदेश में खेलों इंडिया उनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन हुआ इसमें युवाओं में खुब उत्सा और जोस्त देखने को मिला इन खेलों में हमारी युवाओं ने 11 रिकॉर्ड तोड़े हैं इन खेलों में पंजाब उनिवर्सिटी अमरित सर की गुरु नानक देव उनिवर्सिटी और करनाटका की जैन उनिवर्सिटी मेडल टैली में पहले स्तीन सानों पर रही हैं साथियों ऐसे टुर्णामेंट्स का एक बड़ा पहलू यह भी होता है क इनसे एक खेलाडियों की कई inspiring stories भी सामने आती हैं खेलो इंड्या उनिवरुजिटी गिम्स में रोविंग स्परधा में असम की कौटन उनिवरुषिटी के अन्यतम राजकुमार ऐसे पहले दिव्यांग खेलाडी ब्не जिनों ने इसमा लिया बर्कत्वला pagan उनिवरुटी में काम्यार रही सावित रिबाई फूले पूने उनिवर्सिटी के सुभम भंडारे को एंकल इंजरी के चलते पिछले साल बेंगलूरु में निराशा हाट लगी थी लेकिन इस बार वे स्टैपल चेस के गोल मेडलिस्ट बने हैं बर्दवान उनिवर्सिटी की सरस्विती कुंडू अपनी कबडी टीम की कैप्टेन है वे कई मुश्किलों को पार कर यहां तक पहुंची है बहतरीन प्रदर्शन करने वाले बहुत सारे एक्लेट्स को टॉप स्किम से भी बहुत मिल रही है हमारे खिलाडी जीतना खिलेंगे उतना ही खिलेंगे मेरे प्यारे देश्वासियों 21 जून भी अब आही गई है इस बार भी विश्व के कोने कोने में लोग अंतर राष्टिय योग दिवस का उत्सुक्ता से इंतजार कर रहे हैं इस वर्ष योग दिवस की थीम है योगा फर्वसुध है कुटम कम यानि एक विश्व एक परिवार के रूप में सब के कल्यान के लिए योग यह योग की उस भावना को व्यक्त करता है जो सब को जोडने वाली और साथ लेकर चलने वाली है हर बार की तरह इस भार भी देश के कोने कोने में योग से इस बार मुझे नियोर्क के सयुक्त राष्ट मुख्षाले यूएन में होने वाले योग दिवस कारकम में शामिल होने का आउसर मिलेगा मैं देख रहा हूं कि सोशल मीडिया पर भी योग दिवस को लेकर गजब का उत्साह दिख रहा है साथियों मेरा आप सभी से आगर है कि आप योग को अपने जीवन में जरूर अपनाए इसे अपनी दिन चरिया का हिस्सा बनाए अगर अब भी आप योग से नहीं जुड़े हैं तो आने वाली 21 जून इस संकल्प के लिए बहुत बहतरिन मुका है योग में तो बैसे भी ज जादा ताम जाम की जरूती नहीं होती हैं देखिए जब आप योग से जुड़ेंगे तो आपके जीवन में कितना बड़ा परिवर्तन आएगा मेरे प्यारे देश्वासियों परसों यानि 20 जून को अइतिहासिक रथ्यात्रा का दिन है रथ्यात्रा की पूरी दुनिया मे एक विशिष्ट पहचान है देश के अलग लग राज्यों में बहुत दुमदाम से भगवान जगनात के रथ्यात्रा निकाली जाती हैं ओडिसा के पूरी में होने वाली रथ्यात्रा तो अपने आप में अध्भूत होती हैं जब मैं गुजरात में था तो मुझे आमदाब में होने वाली विशाल रथ्यात्रा में शामिल होने का आउसर मिलता था इन रथ्यात्राओं में जिस तरह देश भर के हर समाज हर वर्क के लोग उमरते हैं वो अपने आप में बहुत अनुकर्णी है यह आस्ता के साथ ही एक भारत स्रेश्ट भारत का भी प्रतिविम होती ह इस पावन पुनित आउसर पर आप सभी को मेरी वर से बहुत बहुत शुब कामना हैं मेरी कामना है भगवान जगनात सभी देश वास्यों को अच्छे स्वास्त और सुक्ष समरुद्धि का आशिर्वात प्रधान करें साथियों भारतिय परंपरा और संस्कृती से उत्सव की चर्चा करते हुए मैं देश के राजभवनों में हुए दिल्चस्प आयोजनों का भी जरूर उल्लेक करूंगा अब देश में राजभवनों की पहचान सामाजिक और विकास कारियों से होने लगी है आज हमारे राजभवन टीबी मुक्त भारत अभ्यान के प्र हो गोवा हो तिलंगना हो महाराष्ट हो सिक्किम हो इनके स्थापना दिवस को अलग-अलग राजभवनों ने जिस उत्सा के साथ सेलिबरेट किया वह अपने आप में एक मिशाल है यह एक बहतरीन पहल है जो एक भारत स्वेश्ट भारत की भावना को ससक्त बनाती है साथियों भारत लोगतंतर की जननी है मदरब डेमोक्रेसी है हम अपने लोगतंतरिक आदर्शों को सर्वोपरी मांते हैं अपने संविधान को सर्वोपरी मांते हैं इसलिए हम 25 जुन को भी कभी भूला नहीं सकते यह वही दिन है जब हमारे देश पर एमर्जन्सी थोपी गई थी यह भारत के इतिहास का काला दौर था लाखों लोगों ने इमर्जन्सी का पूरी ताकत से विरोत किया था लोग तंत्र के समर्थकों पर उस दौरान इतना अत्याचार किया गया इतनी यातनाएं दी गई कि आज भी मन सहर उड़ता है इन अत्याचारों पर पुलीस और प्रशासंद वाला दी गई सजाओं पर बहुत सी पुस्तके लिखी गई है मुझे भी संगर्स में गुजरात नाम से किताब लिखने का हुस्स में मोका मिला था कुछ दिनों पहले ही इमर्जन्सी पर लिखी एक और किताब मेरे सामने आई जिसका सिर्षक है टॉर्चर पॉलिटिकल प्रिजनर्स इन इंडिया एमर्जन्सी के दोरान छपी इस पुस्तक में वर्णन किया रहा है कि कैसे उस समय के सरकार लोग तंत्र के रखवालों से क्रूर तम ब्यहवार कर रही थी इस किताब में धेर सारी केस्टडीज हैं बहुत सारी चित्र हैं मैं चाहू रहे हैं तो देश की आज़ादी को खत्र में डालने वाले ऐसे अपराधों का भी जरूर अवलोकन करें इससे आज की युवापीधी को लोग तंत्र के मायने और उसकी एहमियत समझने में और ज्यादा आसानी होगी मेरे पैरे देश्वासियो मन की बात रंग बिरंगे मोतियों से सजी एक सुन्दर माला है जिसका हर मोती अपने आप में अनूठा और अन्मोल है इस कारकम का हर एपिसोड बहुती जीवन्त होता है हमें सामुहिक्ता की भावना के साथ साथ समाज के प्रती करतवे भाव और सेवा भाव से भरता है यहां उन विश्वाव पर खुलकर चर्चा होती है जिनके बारे में हमें आम तोर पर कम ही पढ़ने सुनने को मिलता है हम अक्सर देखते हैं कि मन की बात में किसी विशे का जिक्र होने के बाद कैसे अनेकों देश वार्षों को नई प्रेड़ा मिली हाली है मैं मुझे देश की प्रसित्य भारतिय सास्त्रिय नुत्यांगना आनंदा शंकर जैन का एक पत्र मिला अपने पत्र में उन्होंने मन की बात के उस एपिशोर के बारे में लिखा है जिसमें हमने स्टोरी टेलिंग के बारे में चर्चा की थी उस कारकम में हमने इस फिल्ड से जुड़े लोगों की प्रतिभा को अकणालिश किया था मन की बात के उस कारकम से प्रेडित होकर आनंदा संकर जैन्त ने कुट्टी कहानी तयार की है यह बच्चों के लिए अलग अलग भाशाओं की कहानीों का एक बहतरिंच संग्रव है यह प्रेयास इसलिए भी बहुत अच्चा है क्योंकि इससे हमारे बच्चों का अपनी संस्कृति से लगाव और गहरा होता है उन्होंने इन कहानियों के कुछ इंट्रेस्टिंग वीडियो अपने यूटूब चैनल पर भी अप्लोड किये हैं मैंने आनंदा संकर जैन्त के इस प्रेयास की विशेश तोर पर इसलिए चर्चा की क्योंकि ये देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा कि कैसे देश वास्यों के अच्छे काम दूसरों को भी प्रेरित कर रहे हैं इससे सिक्कर वे भी अपने हुनर से देश और समाज के लिए कुछ बहतर करने की कोशिश करते हैं यही तो हम भारत वास्यों का वो कलेक्टिव पावर है जो देश की प्रक्रिती में नई शक्ति भर रही है मेरे प्यारे देश वास्यों इस बार मन की बात में मेरे साथ इतना ही अगली बार नए विश्यों के साथ अब से फिर मुलाकात होगी बारिश का समय है इसलिए अपने स्वास का खूब ध्यान रखिए संतुलित खाईए और स्वस्त रहिए हाँ योगा जुरूर कीजिए अब कई स्कुलों में गर्मी की छुटियां भी खत्म होने को है मैं बच्चों से भी कहूंगा कि होमवर्क लाज दिन के लिए पैंडिंग ना रखे काम खत्म करिए और निश्चिंत रहिए बहुत बहुत धन्यवाद